वो हेलो, अभी तुम्हारी विदाई नहीं हुई है, इतना एमोशनल क्यों हो रही हो, और अगर इतना एमोशनल हुई न, तो मैं समझ दूगा कि तुम्हारा जवाब हाँ है, वैसे मेरे इसाब से तुम्हें अभी हाँ बोल देना चाहिए, तुम्हें पता है न, मेरे पीछे लड़किया लाइन लगा कर वेट कर रही है, वो ब्रोच वाली लड़किया, अब घर चलें, नहीं तो मेरा फैमली पुलिस कंप्लेंट कर देगी, कि दुला दुलन, शादी से पहले ही भाग गए, झाल्ष टुलत कर दोलत कर दोली бол तेस्ट, माइ फुट, मैं आर्बी को सबसेच बताऊंगी, मैं, रॉबिश। काम डाउन, रिथिका, काम डाउन, तुम किसी टीवी सीरियल की बाहू की तरह क्यों बीफ कर रहे हो, यूर अगुड गर्ल, हाँ, अद अद यूर प्रेगनेंट, तो किसी और का गुस्सा, अपने इस बेबी पर क्यों निकाल रहे हो, कम ओन, मम्मा, जिस थेक डीप ब्रेथ, लामा क्लासिस में आपको कैसे सिखाया था, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, वाव, डीप ब्रीधिंग करके, क्या डीप थौट आया, वाद आइडिया, अरे, इतनी देर से इसकी बैटरी राउन थी, बद बद देट, इसका मतलब, इतनी देर से किसी ने मुझे फोन भी नहीं किया होगा, तेकिन आर्वी ने तो जरूर की ओगा मुझे फोन, अरे, मासीप, आपने रितिका कोई देखा क्या, रितिका, ए राजवी, ये ले, इसको ले किदा सो, रन्भी, मेरे को एक बात बताने, तू और रितिका कोई पोक्ड़ा-पोक्ड़ी का खेल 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 रहे हो क्या है, और या भी या भी रितिका है, और उसकी मिचे-पिचे तू भी आगया है, ये सब चोड़, अभी कमरे में जा, जाके देखू कि उसकी मेंदी कर रहा है, कैसे आए, ये शायद कमरे में तेरा इंतचार कर रहे होगी, जा, जान हो, हाँ वर्मा, वो फोडोग्राफ मिल गई ना, जी मैडम, फोटो मिल गई है, और मेरी आँखों के सामने है, गुड, उस फोडोग्राफ को अच्छे से देख लो, कल सुबा साड़े ग्यारा बज़े मेरी शादी का महूरत है, और मैं नहीं चाहती कि उस शुब महूरत में, वो औरत कोई भी प्रॉब्लम प्रियेट करे, टोन्ट वरी मैडम, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, तुम्हें याद है न, क्या करना है, जी हाँ मैडम, बिल्कुल याद है, होटल सिटी रीजन जाना है, जहां पर इशानी ठहरी हुई है, गुड, ये नाम और ये फोटोग्राफ, दोनों मत भूल, जी ज़रूर, और हाँ, वो एक पड़ी लिखी लड़की है, तो उसे अच्छे से समझा देने, जी बिल्कुल, समझ गया मैडम, और ये काम सुबा नौ बजे से पहले ही हो जाना चाहिए, मैं शादी के शुब महूरत से पहले ही तसल्ली कर लेना चाहती हूँ, मैं उसे एक बहुत ही सेफ जगा पहुचा देना चाहती हूँ, मेरा वाला सेफ? जी बिल्कुल, समझ गया मैडम, काम हो जाएगा, ये, टिका, तुम किसे बात कर रहे हूँ? और किसे सेफ जगा पहुचाने की बात कर रहे थी? अरभी, वो तुम ही आदे, जो मेरी महंदी लग रही थी, तो मेरी एक फ्रेंड का फोन आय था, ही ना? अच्छी आरभी, वो मेरी बहुत अची फ्रेंड है, लेकिन तुम उसे नहीं जानते, रिचारी बहुत परिशान थी, तो मैं उसे मिलने चली गई. तुमने मा को का के तुम जोलर के पास जा रही हो, मैंने जोलर को फोन लगा है उसने का के तुम आई ही नहीं हो आपर, किती चिंता हो रहे थी मुझे तुमारी? I'm sorry, आरभी, वो में जोलर के पास ही जा रही थी, लेकिन फिर उसका दुबारा फोन आगया तुम्हे उससे मिलने चली गई. चल, कोई बात नहीं, ऐसे वो ठीक है कि नहीं? नहीं आरभी, एक्चली इसकी मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स चल रही है, पते उसका हस्बिन लोसे बहुत मारता भी है, पहले तो बिचारी ने बहुत टाइम तक सहा, लेकिन अब उससे बरदाश्ट नहीं होता, उससे अपनी मैरिड लाइफ पिड आओ! अजिकाँ, चया हुआ? तुम इसरा, बैट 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 इसरा, क्या होगी, अग्या है? या, आम एके, तो बैबी जिस किक्ट, बैबी ने अभी अभी किक किया, वैसे तो हमेशा किक करता है, लेकिन अगर मैं बात कर रही हूँ तब तो खुछ जादे ही किक करता है, यह देखो, तुम भी फील करो, टून बारी बैबी, पापा है, थैंक्यू आजी, हमें इतनी सारी खुशियां देने के लिए, अज जब मैं अपनी फ्रेंड से मिली तो मुझे रियलाइज हुआ, कि अगर आपका हस्बर्न अच्छा ना हो, तो आपकी लाइफ कितनी खराब हो सकती है, और तुम नहीं सिर्फ हमारी केर करते हो, बलकि हमें हर प्रॉब्लम से भी दूर रखा है, और अगर तुम ना होते हैं, तो पादा नी मेरे और मेरे बेवी का क्या होता है? तो तटो प्रॉब्ल में प्लीज में प्लीज स्टूपड़ लुकितनी स्टूपड़। हाचिनने कोशी के मौके परो रोरी हूँ एच ऐदे को मेरी मेंदी थोगए है, कितना सूंदर रंग चड़ई पते है अर्वी सब लोग क्या बोलते कि अगर आपकी महंदी का रंग चाहता है तो मतलब आपका हस्बन आपसे बहुत प्यार करता है I know, आर्वी, तुम अपने बीते कल से बाहर नहीं निकल पायो शानी को भी पूरी तरह भूल नहीं पायो लेकिन मुझे पता है कि एक ना एक दिन तुम मेरे जरूर होगे और मुझे उस दिन का इंतिजार रहेगा पूरा नाम लिखना है या एसम लिखना है कुछ भी लिख दे, मतलब तो एक ही है क्यों शिकर ओए, तु की लेट अफ ते लग्यो है, है? You know what, आप लोग मेरा नाम मत लिखवाईगे अनू क्यों होगे पूरा नाम मत लिखवाईगे